हेलो एवरीवन, सभी का स्वागत है हमारे चैनल AD'S GK MANTRA पर। तो आज हम लोग करेंगे SSC MTS का जो प्रीवियस ईयर में आए गए जो history questions, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, क्योंकि SSC में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से बहुत क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, हर एक बार जो क्वेश्चन रिपीट होता है, ठीक है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है history का, तो ज़रूर देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करके देख लेते हैं प्रीवियस ईयर कैसे कैसे history क्वेश्चन आए थे, ठीक है, जो मोस्टली आए थे, ठीक है, मोस्ट आस्क्ड क्वेश्चन है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। तो पहला क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, Banabhatta was the court poet of which emperor, ठीक है, तो कौन से एम्पायर का कोर्ट पोएट थे, तो क्या होगा इसका आंसर, इसका आंसर होगा हर्षवर्धन, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू क्या है, the title Indian Napoleon has been attached to which emperor, तो कौन से एम्पायर को दिया गया था इंडियन नेपोलियन, तो ये होगा समुद्रगुप्त को दिया गया था, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री क्या होगा, क्वेश्चन नंबर थ्री है, which was the only in the site with an artificial brick dockyard, ठीक है, तो कौन सा साइट है इंडिया का, तो ये होगा लोथल, वेरी फेमस साइट, ठीक है, तो कहाँ पे है ये लोथल, ये है गुजरात में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर क्या होगा, क्वेश्चन नंबर फोर है द टाइटल गंगाई कोंडन, ठीक है, इसका पूरा नाम होगा गंगाई कोंडा चोलापुरम, ठीक है, तो यहाँ पर गंगाई कोंडा दिया हुआ है, तो Gangaikonda was adopted by which of the following Chola king, ठीक है, तो किसको दिया गया था, कौन से चोला किंग को दिया गया था, इसका आंसर क्या होगा, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी राजेंद्र वन, ठीक है, और राजेंद्र चोला वन, वेरी इंपॉर्टेंट, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में बहुत पूछे जाते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव देख लेते हैं क्या है, Vikramshila university was founded by which king, तो कौन से किंग ने विक्रमशिला यूनिवर्सिटी और विक्रमशिला बिहारा भी बोला जाता है इसको, तो क्या होगा, तो इसका आंसर होगा धर्मपाला, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन भी बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है, during whose reign did the Chinese traveller Hiuen Tsang visit India, तो किसके टाइम काल पे चाइनीज ट्रैवलर ह्यूएन संग इंडिया पे आए थे, तो ये भी होगा हर्षवर्धन के टाइम पे आए थे, ठीक है, very important. Next question, question number seven क्या होगा, the famous poet Kalidas lived in the court of which emperor, ठीक है, तो कौन से एम्पायर के टाइम पे कालिदास रहते थे, तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये।
तो क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर होगा चंद्रगुप्त टू, ठीक है, चंद्रगुप्त टू के टाइम पे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट क्या होगा? Which of the following ruler was the contemporary of Buddha, ठीक है, तो कौन थे? तो इसका आंसर होगा बिंबिसार, ठीक है, तो बिंबिसार थे बुद्ध के एंड ऑल्सो महावीर के भी थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन क्या होगा? क्वेश्चन नंबर नाइन बोल रहा है कि how many spokes are there in the Dharma Chakra of the national flag, ठीक है, हमारे जो नेशनल फ्लैग में कितने सारे चक्र होते हैं, तो ये क्या होगा, कितने सारे स्पोक्स होते हैं, तो इसका आंसर क्या होगा? ट्वेंटी फोर स्पोक्स होते हैं, ठीक है, very important. Next question, question number ten क्या होगा? What is Milinda Panho? What is Milinda Panho? Milinda Panho क्या है? ये भी क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, नॉट ओनली इन SSC, और भी बहुत सारे एग्जाम में पूछे जाते हैं ये क्वेश्चन, ठीक है। तो क्या होगा? ये एक बुद्धिस्ट टेक्स्ट है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या होगा? Alexander and Porus fought a battle in which place, ठीक है, तो कौन से साल पे हुआ था? ये थ्री ट्वेंटी सिक्स बीसी में हुआ था, ठीक है, थ्री ट्वेंटी सिक्स ये क्वेश्चन में भी पूछा जाता है। एंड कहाँ पे हुआ था? ये हाइदस्पास में हुआ था, ठीक है, हाइदस्पास बैटल बोला जाता है इसको, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या होगा? In which year the second battle of Tarain was fought between the Muhammad Ghori and Prithviraj Chauhan, ठीक है, तो कौन से टाइम काल पे हुआ था? तो ये हुआ था इलेवन नाइन्टी टू एडी में, ठीक है। अगर पूछेगा पहला कब हुआ था, ये फर्स्ट हुआ था नाइनटीन इलेवन नाइन्टी वन में पहला हुआ था, नाइन्टी टू में सेकंड हुआ था। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या होगा? Who was the last ruler of the Lodi dynasty, ठीक है, तो लोधी डायनेस्टी का लास्ट रूलर कौन है? तो क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर होगा Ibrahim Lodi. Very important. Ibrahim Lodi को जो फर्स्ट पानीपत के जो बैटल हुआ था फिफ्टीन ट्वेंटी सिक्स में, तब क्या हुआ था? बाबर ने उसको मार के मुगल साम्राज्य को प्रतिष्ठा किया था, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देख लेते हैं क्या होगा। Which Sultan described himself as the second Alexander और Sikandar Hisani? Very important question ये क्वेश्चन, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये। तो किसको बोला गया था? तो इसका आंसर होगा अलाउद्दीन खिलजी को बोला गया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्या है? Who among the following was known as the parrot of India? तो पैरोट ऑफ इंडिया किसको बोला जाता है? ये बोला जाता है आमिर खुसराव को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन क्या होगा? Who among the following build the golden temple at Amritsar, ठीक है, तो अमृतसर में जो गोल्डन टेम्पल है उसको बिल्ड किसने किया था? तो इसका आंसर होगा गुरु अर्जुन देव ने किया था, ठीक है।
चलिए, ये क्वेश्चन SSC का फेवरेट क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत बार एग्जाम में पूछे गए। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 17 क्या होगा? The famous battle of Talikota was fought between which year, fought in which year? तो कौन सी ईयर में हुआ था ये बैटल ऑफ तलीकोटा? तो बैटल ऑफ तलीकोटा हुआ था ये 1565 एडी में, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18 क्या होगा? The Buland Darwaza is located in which fort? कौन से फोर्ट में है बुलंद दरवाजा? किसने बनाया था ये? ये बनाया था अकबर ने, ठीक है, ये अकबर ने बनाया था। तो कहाँ पे बनाया था? तो क्या होगा ये आंसर होगा फतेहपुर सीकरी, ठीक है। तो बुलंद दरवाजा फतेहपुर सीकरी में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19 क्या होगा? The maximum number of the Mongol invasion took place during which reign? तो किसके टाइम काल पे सबसे ज़्यादा मंगल इन्वेजन हुआ था? तो इसका आंसर होगा अलाउद्दीन खिलजी के टाइम पे हुआ था, ठीक है। Next question, question number 20, who among the following introduced the mansabdari system? ठीक है, तो मनसबदारी सिस्टम को चालू किसने किया था? तो ये किया था अकबर ने, द फेमस अकबर ने किया था। अगर पूछेगा ये क्वेश्चन, अगर पूछेगा ऐसे तो इंट्रोड्यूस किया था अगर mansabdari system as a monthly scale, ठीक है। तो अगर मंथली स्केल पे पूछेगा, मंथली स्केल मनसबदारी जब होगा तब क्या होगा? शाहजहां होगा, ठीक है। अगर मनसबदारी मंथली स्केल पे होगा तो उसका आंसर क्या होगा? शाहजहां होगा। अगर नॉर्मल पूछेगा मनसबदारी सिस्टम तो होगा अकबर ने चालू किया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21 क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 21 बोल रहा है कि Khalsa Panth was created by the Guru Gobind Singh in which year? कौन से ईयर में खालसा पंथ को जो क्रिएट हुआ था गुरु गोविंद सिंह ने किया था, तो कौन सी ईयर होगा? तो ये होगा 1699 एडी में हुआ था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22 देख लेते क्या है। Which Sultan shifted the capital from Delhi to Daulatabad? किसने किया था Delhi to Daulatabad capital shift किया था? तो किसने किया था ये? तो ये किया था मोहम्मद बिन तुगलक ने। कब किया था ये? 1326 से 1327 इस टाइम काल पे किया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 23 क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 23 बोल रहा है कि who among the following built the Char Minar? Very important question, Char Minar को किसने बिल्ड किया था? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, कुली कुतुब शाह ने बिल्ड किया था चार मीनार को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24 क्या होगा? मोती मस्जिद और द मॉस्क, ठीक है, of Delhi was made by which Mughal emperor? तो किसने बिल्ड किया था मोती मस्जिद को? तो ये बिल्ड किया था औरंगजेब ने, ठीक है, जो दिल्ली में है, ठीक है, दिल्ली में है तो उसको किया था औरंगजेब ने।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25 देख लेते हैं क्या होगा। Who attack the Somnath temple of Gujarat? किसने अटैक किया था सोमनाथ टेम्पल जो गुजरात में है? तो ये किया था मोहम्मद गजनी ने, ठीक है। मोहम्मद गजनी ने कब किया था? ये 1025 एडी में किया था, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट ये। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 26 देख लेते हैं क्या होगा। The permanent revenue settlement of Bengal was introduced by whom? तो किसने किया था परमानेंट सेटलमेंट ऑफ बंगाल? तो ये कब किया था? 1793 में हुआ था, ठीक है। तो किसने किया था? तो ये किया था लॉर्ड कॉर्नवालिस ने, ठीक है। ये क्वेश्चन भी बहुत बार एग्जाम में पूछे गए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 27 क्या होगा? After the after the Bardoli Satyagraha the title of Sardar to Vallabhbhai Patel was given by whom? तो किसने दिया था ये? तो ये दिया था महात्मा गांधी जी ने, ठीक है। तो कब हुआ था ये बारदोली सत्याग्रह, कब हुआ था? ये हुआ था 1928 में, ठीक है। उसके बाद ही महात्मा गांधी जी ने सरदार वल्लभ भाई पटेल को दिया था टाइटल, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 28 क्या होगा? Who was the founder of the Servant of India Society? ठीक है, तो कौन फाउंडर थे सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी के? तो ये होगा गोपाल कृष्ण गोखले, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 29 क्या होगा? When was the first session of the Indian National Congress held in? कब हुआ था इंडियन नेशनल कांग्रेस पहला सेशन कहाँ पे हुआ था? स्टार्ट हुआ था 1885 को। कहाँ पे हुआ था पहला सेशन? पहला सेशन हुआ था बॉम्बे। बॉम्बे कहाँ पे हुआ था अगर पूछेगा तो वो होगा था गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में हुआ था, ठीक है, बॉम्बे में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 30 क्या होगा? Who develop the Ryotwari system? ठीक है, तो किसने डेवलप किया था रायतवारी सेटलमेंट को? वेरी इंपॉर्टेंट, रायतवारी सेटलमेंट और रायतवारी सिस्टम जो भी बोला जाए, तो इसका आंसर होगा थॉमस मुनरो, जिसने डेवलप किया था रायतवारी सिस्टम को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 31 क्या होगा? Who was the first Muslim president of Indian National Congress? कौन पहले जो मुस्लिम प्रेसिडेंट है इंडियन नेशनल कांग्रेस के? तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा बदरुद्दीन तैयब जी, ठीक है। 1887 जो कांग्रेस सेशन हुआ था वहीं पे थे। चलिए ठीक है, जो मद्रास पे हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 32 क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 32 बोल रहा है कि who was the founder of the Indian Reform Association in 1870? Very important question, बहुत बार एग्जाम में पूछे गए। तो क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर होगा केशव चंद्र सेन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 33 क्या होगा? During which viceroyalty the capital of India was shifted from Calcutta to Delhi? ठीक है, तो कैलकाटा टू दिल्ली कब हुआ था? तो ये हुआ था 1911 से 1912 में, ठीक है। 1911 से 1912 इस टाइम काल पे हुआ था। तो कौन थे इस टाइम काल पे वाइसरॉय? तो वाइसरॉय थे लॉर्ड हार्डिंग, ठीक है।
चलिए तो next question, question number 34 क्या होगा? Who was the founder of the Banaras Hindu University? ठीक है, तो कौन फाउंडर थे बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के? तो ये होगा पंडित मदन मोहन मालवीय, ठीक है। कब फाउंड किए थे? 1915 में किए थे, ठीक है। चलिए next question, question number 35 क्या होगा? Who among the following governor general introduced the policy of the doctrine of lapse? ठीक है, very important question. Doctrine of lapse को किसने चालू किया था, इंट्रोड्यूस किया था? तो इसका आंसर होगा लॉर्ड डलहौसी, ठीक है। चलिए next question, question number 36, the Delhi Sultan, which Delhi Sultan was died while playing polo और चौगान जो भी बोला जाता है, ठीक है। तो कौन होगा? तो इसका आंसर होगा कुतुबुद्दीन ऐबक, ठीक है। तो कब? ये 1210 को होगा, ठीक है। चलिए next question, question number 37 क्या होगा? Who said about the Mahatma Gandhi that he is a half naked fakir? तो किसने बोला था ये? तो ये बोला था विंस्टन चर्चिल ने, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में बहुत बार पूछे जाते हैं, ठीक है। चलिए next question, question number 38 क्या होगा? In which year Mahatma Gandhi gave a call for satyagraha against the Rowlatt Act? कौन से ईयर में किया था महात्मा गांधी ने रावलाट एक्ट? तो रावलाट एक्ट को ब्लैक एक्ट भी कहा जाता है, ठीक है। ये भी एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है, कौन से एक्ट को क्या कहा जाता है। तो कौन से ईयर में होगा? ये 1919 को होगा, ठीक है। बहुत ही फेमस एक्ट है, ठीक है। चलिए next question, question number 39 क्या होगा? Who was the president of Indian National Congress INC at the time of Indian independence? ठीक है, तो क्या होगा, कौन थे? तो ये होगा जे बी कृपालिनी थे, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट, 1947 में, ठीक है। चलिए next question and the last question of this session, ठीक है। तो क्या होगा, क्वेश्चन नंबर 40 क्या बोल रहा है? Who preside over the first session of the Indian National Congress? Very important question. And ये क्वेश्चन कितने बार एग्जाम में है इसका कोई ठिकाना नहीं है, ठीक है। बहुत बार एग्जाम में पूछा कि हर एक एग्जाम में पूछा जाता है ये क्वेश्चन, ठीक है। तो कौन होगा? तो पहला सेशन किया था कौन, किसने ये किया था? उमेश चंद्र बनर्जी और डब्ल्यू सी बनर्जी ने किया था, ठीक है। 1885 को किया था, ठीक है। चलिए तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। 40 जो क्वेश्चन दिए ये history का प्रीवियस ईयर का जो बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं तो उसमें ये क्वेश्चन बहुत रिपीटेड होते हैं, तो इसलिए क्वेश्चन को लिया है, ठीक है। ये 40 क्वेश्चन बहुत ही रिपीटेड आते हैं एंड शायद इस बार भी आ सकता है, ठीक है। तो चलिए सेशन को अगर अच्छा लगा तो लाइक से सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, चैनल नया ज़रूर सब्सक्राइब करना, लाइक करना, कमेंट ज़रूर करना है, ठीक है। आपका इनपुट ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताएगा, ठीक है। चलिए तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, टाटा बाय बाय।